नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपके भी अमरूद के पेड़ पर ये तीन प्रॉब्लम आपको हर साल देखने के लिए मिलती हैं, जिनमें से पहली जो मेन प्रॉब्लम रहती है वो ये, जब आपके फूल बनते हैं अमरूद के पेड़ पर या फूल बनने के बाद जब आपके अमरूद के दाने छोटे-छोटे बन जाते हैं, फूल भी झड़ जाते हैं और जो दाने बनते हैं छोटे-छोटे वो भी काले पड़कर गिर जाते हैं, या दोस्तों बिल्कुल हरे-हरे अच्छी खासी मात्रा में जो दाने हैं वो आपके पेड़ से झड़कर गिर जाते हैं। दूसरी जो प्रॉब्लम आपको अमरूद के पेड़ में देखने के लिए मिलती है वो ये कि आपके जो दाने बच भी जाते हैं कुछ अमरूद के पेड़ पर, तो क्या होता है वो दाने बिल्कुल भी ग्रोथ आपको उसमें देखने के लिए नहीं मिलती, मतलब उसका जो साइज़ आपको देखने के लिए मिलेगा बहुत ही छोटे साइज़ के जो अमरूद हैं वो आपके पेड़ पर लगे रह जाते हैं, जो आपके खाने के लायक दोस्तों बिल्कुल भी नहीं होते। तीसरी जो मेन प्रॉब्लम ये आती है, जब आपके अमरूद कुछ आपके पेड़ पर बच भी आते हैं, एक या दो अमरूद बच भी जाएगा, जब वो अपने साइज़ पर आ जाता है, बड़े हो जाते हैं, तो उसके बाद क्या होता है, उस अमरूद के अंदर सूढ़ियाँ पड़ जाती हैं, कीड़े पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से वो अमरूद बिल्कुल भी खाने लायक नहीं रहता। तो अगर इनमें से कोई भी परेशानी अगर आपको अमरूद के पेड़ में देखने के लिए मिल रही है तो आज मैं इस वीडियो में आपको इसका पूरा सोल्यूशन देने वाला हूँ। आपको ऐसा एक कॉम्बो पैक देने वाला हूं दोस्तों, जिससे आपके अमरूद में इन तीनों में से कोई भी बीमारी आपको देखने के लिए मिलेगी और साथ ही साथ आप हज़ारों की संख्या में दोस्तों अपने पेड़ पर जो है अमरूद हर साल तोड़ पाएंगे। तो वीडियो में आखिर तक ज़रूर बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए लाइक करिए और कोई भी आपका सवाल रह जाए तो हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। चलते हैं वीडियो में और जानते हैं इन कुछ तरीकों के बारे में जिससे आपकी जो सारी समस्या हैं अमरूद के पेड़ में ये बिल्कुल भी आपको नहीं देखने के लिए मिलेंगी। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं पहली मेन प्रॉब्लम के बारे में, जो कि है फल और फूल के झड़ने की। अगर आपके पेड़ पर से भी अमरूद के जो दाने हैं वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में गिर रहे हैं तो इसके कई कारण हो सकते हैं। अगर आपके पेड़ पर कोई रस चूसा कीट लगा हुआ है, जैसे कि मिलीबग या कोई अन्य रस चूसा कीट अगर आपके पेड़ पर लगा हुआ है, तो इसकी वजह से भी जो अमरूद के दाने हैं वो झड़कर आपके पेड़ से गिर जाते हैं। दूसरा कारण हो सकता है अगर आपके एरिया में बहुत ही अधिक मात्रा में गर्मी पड़ रही है तो गर्मी की वजह से भी क्या होता है, जो दाने होते हैं अमरूद के वो झड़कर गिर जाते हैं। तीसरा कारण क्या हो सकता है, अगर आपके अमरूद के पेड़ पर बहुत ही अधिक मात्रा में इस बार फल लगा है, बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में फूल लगा है, तो देखिए पेड़ क्या करता है, अपने हिसाब से कुछ फलों को और कुछ फूलों को गिरा देता है। अगर बहुत ही कम मात्रा में कुछ फल या फूल आपके पेड़ से गिर रहे हैं तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए, ये एक नेचुरल प्रोसेस है जो पेड़ खुद करता है। तो ये कुछ कारण हैं अगर आपके पेड़ से अमरूद के फल गिर रहे हैं। अब बात करें इसकी सॉल्यूशन की, कैसे इसको रोका जाए अगर बहुत ही अधिक मात्रा में फल फूल झड़ रहे हैं तो इसको कैसे रोक सकते हैं। देखिए पहले जो आपको लगाना है वो है एक इंसेक्टिसाइड जो कि बायर कंपनी का है, सोलोमन के नाम से। ये जो बायर कंपनी का सोलोमन के नाम से इंसेक्टिसाइड है, इसके अंदर दो कॉम्बिनेशन आपको देखने के लिए मिलेंगे, पहला इमिडा और दूसरा है बीटा साइलोथ्रिन। ये आपको डोज की मैं बात करूं तो एक एम एल एक लीटर पानी में आपको मिलाना है और अपने अमरूद के पेड़ पर स्प्रे कर देना है। लेकिन इसके साथ में जो आपको मिलाना है वो है एक्टिव प्लस। एक्टिव प्लस एक तरह का ऐसा प्लांट टॉनिक कह लो या एक ऐसा एंजाइम कह लो, ये आपके प्लांट में क्या करता है, जो फूल आपके बे गर्मी की वजह से गिर रहे हैं या किसी भी कारण की वजह से गिर रहे हैं। तो अगर आप इसका इस्तेमाल सोलोमन के साथ में करते हैं तो आपके पेड़ पर जो भी फूल आ रहा है या फल आ रहा है वो बिल्कुल टाँका लगा देता है और बिल्कुल फल या फूल का झड़ना रोक देता है। तो आप सोलोमन एक एम एल पर लीटर और एक्टिव प्लस आधा एम एल पर लीटर पानी में एक साथ आपको मिलाना है और अपने पेड़ पर स्प्रे कर देना है। हर दस दिन बाद आपको ये प्रोसेस तीन बार करनी है। गारंटी से कह रहा हूँ, आपके पेड़ पर अगर अमरूद के पेड़ पर कोई भी फूल या फल आपको बिल्कुल भी झड़ने के लिए नहीं मिलेगा। बहुत ही अच्छी मात्रा में फल आएंगे, फूल आएंगे और आप उनको दोस्तों खा सकते हैं। तो ये होगी हमारी पहली प्रॉब्लम। चलिए बात करते हैं अब दूसरे प्रॉब्लम के बारे में, जो कि है अमरूद के साइज़ का बड़ा ना होना। आपने कई बार देखा होगा आपके पेड़ पर जो अमरूद बच जाते हैं वो बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं कर पाते और हरे हरे और कच्चे ही लगे हुए रहते हैं, जिसकी वजह से अमरूद जो है आपका खाने के लिए बिल्कुल भी नहीं मिलता और जो क्वालिटी है उसकी बिल्कुल ख़राब हो जाती है। तो देखिए इसके क्या कारण हो सकते हैं। देखिए इसके मुख्य कारण जो रहते हैं वो रहता है आपके पेड़ में कई प्रकार के ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो आप अपने पेड़ को नहीं दे पाते, या मिट्टी में कई प्रकार के पोषक तत्वों की कमी की वजह से ये शिकायत आपको देखने के लिए मिलती है, जिसकी वजह से आपके जो अमरूद हैं वो ग्रोथ नहीं कर पाते हैं और फूल नहीं पाते हैं और अमरूद का जो साइज़ है वो छोटा रह जाता है। तो बात करते हैं इसके सोल्यूशन के बारे में। देखिए सोल्यूशन में मैं आपको बता दूं, मात्र दो चीज़ें आपको बता रहा हूँ। हंड्रेड परसेंट आपके पेड़ पर जो अमरूद का साइज़ है वो आपको बढ़ा हुआ भी दिखाई देगा और अमरूद बहुत ही ज़्यादा स्वाद में आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको क्या करना है, मल्टीप्लेक्स कंपनी का जो समरस नाम से टॉनिक आता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में जो आप तस्वीर देख पा रहे हैं, ये जो टॉनिक है ये एकमात्र ऐसा टॉनिक है जो आपके अमरूद का जो साइज़ है उसको तो बड़ा करता ही करता है और साथ ही साथ आपके पेड़ पर ज़्यादा मात्रा में फल फूल लाता है और पेड़ को एकदम हरा भरा और स्वस्थ रखता है। इसकी मात्रा की मैं बात करूँ तो इसकी मात्रा आपको लगभग तीन से चार एम एल तीन से चार एम एल पर लीटर पानी में मिलानी है और अपने पेड़ पर हर दस से बारह दिन के अंतराल में स्प्रे करवानी है। बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन इसके साथ में आपको एक काम और करना है, वो ये, आप किसी खाद बीज भंडार की दुकान पर जाइए और वहाँ से लगभग आधा सा एक किलो जो हमारी पोटाश आती है दानेदार वाली आपको लेकर आनी है। खाद आती है एक्चुअल में ये ये पोटाश के नाम से खाद आएगी, वो आपको आधा से एक किलो लेकर आनी है और अपने पेड़ की जड़ में नलाई गुड़ाई करवा कर बिखेर देनी है और अच्छे से उसको पानी दे देना है। सेम यही चीज़ आपको लगभग एक महीने में दो बार करनी है अपने पेड़ पर और आप देखेंगे जो आपके अमरूद का जो साइज़ है वो पहले से बहुत ही अच्छा दिखेगा और जो क्वालिटी है वो भी बहुत ही शानदार आपको देखने के लिए मिलेगी। ये हो गई दूसरी प्रॉब्लम। चलिए बात करते हैं तीसरी मेन प्रॉब्लम के बारे में, जो कि है आपके अमरूद के पेड़ पर जो अमरूद आते हैं अगर उसमें कीड़ा लग जाता है तो कीड़े की रोकथाम के लिए आपको क्या करना है। देखिए कीड़े लगने का जो मेन कारण रहता है वो या तो एक ऐसी मक्खी होती है, फल छेदक मक्खी जिसको हम बोलते हैं, वो आपके अमरूद में डंक मार देती है। डंक मार के क्या करती है, वो अंडे उसके अंदर छोड़ देती है, वही अंडे लार्वा बन जाते हैं और आपके अमरूद के अंदर सूंडियाँ पड़ जाती हैं और अमरूद जो है सड़ जाता है। ये हो गया पहला कारण। दूसरा जो कारण रहता है वो ये, कि आपके मौसम में, मतलब कि अगर ज़्यादा आपके एरिया में बारिश होती है, बारिश पड़ने के बाद तुरंत धूप निकल जाती है या ज़्यादा गर्मी पड़ जाती है, तो इस कारण की वजह से भी जो अमरूद में कीड़े हैं वो पड़ जाते हैं। तो देखिए ये है कुछ इसके मुख्य कारण। अगर बात करें रोकथाम की कि कैसे हम अपने अमरूद को कीड़े पड़ने से बचाएं, तो आपको जो मैंने पहले दवाई बताई थी शुरू में, बायर कंपनी की सोलोमन। देखिए सोलोमन एक ऐसी दवाई है जो आपकी रस चूसक कीटों के साथ साथ में इन सूंडियों को भी, इन जो फल छेदक मक्खी है इनको भी कंट्रोल कर लेती है। देखिए आपको यही सेम डोज लेनी है, एक एम एल पर लीटर जो सोलोमन है इसकी एक एम एल पर लीटर की डोज आपको पानी में मिलानी है और अपने पेड़ पर स्प्रे करवानी है हर 10 से 12 दिन के अंतराल में। बहुत ही शानदार और अच्छे रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे। ये जो तीनों तरीके मैंने आपको बताए हैं वीडियो में, हंड्रेड परसेंट कारीगर हैं और मैं भी दोस्तों ऐसी जो दवाइयाँ हैं वो इस्तेमाल करवाता रहता हूँ किसानों को और बहुत ही अच्छे रिजल्ट इसके देखने के लिए मिलते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपका इसके अलावा कोई और सवाल है अमरूद की फसल से जुड़ा हुआ या कोई भी एग्रीकल्चर से, तो हमसे वीडियो में कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। मिलते हैं ऐसी किसी जानकारी के साथ किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें।